सब्सक्राइब कीजिए बीजीटी न्यूज़ को और प्रेस कीजिए इस बेल आइकन को ताकि आपको मिल सके saharanpur की राजनीति से जुड़ी हुई हर वीडियो और न्यूज़ सबसे पहले।
गंगोह उपचुनाव में भारतीय जनता पार्टी ने अपने जिले के महामंत्री kirat singh को पार्टी का प्रत्याशी बनाया तो लोगों को यह बात एकदम से हजम नहीं हुई। प्रत्याशी घोषित होते ही विपक्षी खेमों में इस बात के कयास लगाए जाने लगे कि अब उनकी जीत हो सकती है। विपक्षी पार्टियों ने इस बात के मुद्दे को हवा दी कि kirat singh तो बाहरी उम्मीदवार हैं और हम आपके दुख सुख में हर वक्त काम आते हैं, लेकिन जिस तरीके से बीजेपी का पूरा संगठन और मंत्री kirat singh को जिताने के लिए दिन रात एक किए हुए है, उससे ऐसा लग रहा है कि बीजेपी तो अपने कार्यकर्ताओं के साथ मिलकर पूरे चुनाव की ही रूपरेखा तैयार कर चुकी है। लेकिन जब जमीनी स्तर पर जाकर जनता से बात की जा रही है तो अब तक बीजेपी के पक्ष में कुछ लोग अपना मन नहीं बना पा रहे हैं, क्योंकि चौधरी परिवार इस बार राजनीतिक नहीं भावनात्मक रूप से लोगों के बीच जाकर वोट मांग रहे हैं। लेकिन सवाल यह भी है कि kirat singh को जिताने के लिए पूरा संगठन और सरकार जुटी है। कुछ ऐसा ही हुआ था 2018 के कैराना लोकसभा के उपचुनाव में। उस चुनाव में भी राज्य और केंद्र के बड़े बड़े दिग्गज बाबूजी की बेटी को चुनाव जिताने के लिए जुटे थे, लेकिन नतीजे उसके उलट आए थे। बूथों पर जाकर कार्यक्रम किए गए, मंडल स्तर तक विधायकों की तैनाती की गई थी, लेकिन बावजूद इसके बीजेपी यह सीट हार गई। अब ऐसे में सवाल यह है कि एक बार फिर बीजेपी इस सीट पर कोई गलती तो नहीं कर रही है। वैसे खुलकर तो लोग अभी कुछ नहीं बोल रहे हैं, लेकिन अंदर खाने लोगों के मन में चौधरी इंद्रसेन की बातें भी सामने आ रही हैं। अब देखना होगा कि चौधरी परिवार का गुणगान करने वाले लोग और बीजेपी का यह पूरा अमला अपने प्रत्याशियों को कैसे जीत दिला पाता है। इस खबर में बस इतना ही। खबर को लाइक और शेयर जरूर करें और ऐसी अधिक खबरें पाने के लिए सब्सक्राइब जरूर कीजिए बीजीटी न्यूज़ को।